Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज हम लोग प्रोटोजोआ के क्लासिफिकेशन के बारे में स्टडी करेंगे। और फ्रेंड्स आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को like, share, comment and subscribe कीजिएगा। और फ्रेंड्स आप लोग को बीएससी एमएससी में बॉटनी या जूलॉजी से किसी भी टॉपिक पे नोट्स चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा, हम उसको आगे वाले वीडियो में लाने का प्रयास करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग प्रोटोजोआ के क्लासिफिकेशन के बारे में देखते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ का वर्गीकरण। तो चलिए हम लोग प्रोटोजोआ के वर्गीकरण को डिटेल्स से देखते हैं, उसके बारे में जानते हैं। तो इसमें पहला पॉइंट है फाइलम प्रोटोजोआ लार्ज वैरायटीज का ग्रुप है। फाइलम प्रोटोजोआ लार्ज वैरायटीज का ग्रुप है। नेक्स्ट पॉइंट है फाइलम प्रोटोजोआ का क्लासिफिकेशन लोकोमोटरी आर्गन्स के बेस पर किया गया। फाइलम प्रोटोजोआ का क्लासिफिकेशन, फाइलम प्रोटोजोआ का वर्गीकरण लोकोमोटरी आर्गन के आधार पर किया गया। हाइमन ने 1940 में, हिकमैन ने 1961 में, स्टोरर ने 1965 में प्रोटोजोआ फाइलम को 2 सब फाइला एंड 5 क्लासेस में क्लासिफाइड किया। हाइमन, हिकमैन, स्टोरर। हाइमन ने 1940 में, हिकमैन ने 1961 में, स्टोरर ने 1965 में प्रोटोजोआ फाइलम को 2 सब फाइला एंड 5 क्लासेस में क्लासिफाइड किया। फाइलम प्रोटोजोआ को दो सब फाइला में बांटा गया, पहला प्लाज्माड्रोमा, दूसरा सिलियोफोरा। प्लाज्माड्रोमा सिंगल न्यूक्लियस है और सिलियोफोरा में डबल न्यूक्लियस है। इसमें लोकोमोटरी आर्गन स्यूडोपोडिया और फ्लैजिला होता है। इसमें सिलियोफोरा में सीलिया और सक्टोरिया लोकोमोटरी आर्गन होते हैं। प्लाज्माड्रोमा सब फाइला को 3 क्लासेस में डिवाइड किया गया, पहला मैस्टिगोफोरा, दूसरा सार्कोडिना, तीसरा स्पोरोजोआ। मैस्टिगोफोरा का फ्लैजिला है यूग्लिना, सार्कोडिना का स्यूडोपोडिया, अमीबा, स्पोरोजोआ का no locomotory organ. All are parasites जैसे प्लाज्मोडियम। मैस्टिगोफोरा में फ्लैजिला पाया जाता है, इसका एग्जाम्पल है यूग्लिना। सार्कोडिना में स्यूडोपोडिया पाया जाता है लोकोमोटरी आर्गन, इसमें है एग्जाम्पल अमीबा। स्पोरोजोआ में नो लोकोमोटरी आर्गन होता है, ऑल आर पैरासाइट्स होते हैं, एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम। और दूसरा सबफाइला है सिलियोफोरा, इसे 2 क्लासेस में डिवाइड किया गया है, पहला है सिलिएटा और दूसरा है सक्टोरिया। सिलिएटा में सीलिया लोकोमोटरी आर्गन पाया जाता है, जिसमें एग्जाम्पल है पैरामीशियम, और दूसरा है सक्टोरिया, जिसमें सक्टोरिया लोकोमोटरी आर्गन पाया जाता है और इसका एग्जाम्पल है पोडोफाइरा।
नेक्स्ट पॉइंट है मेनली प्रोटोजोआ का classification protologist B M Hornberg ने लोकोमोटरी आर्गन के बेस पर किया था। मेनली प्रोटोजोआ का classification protologist B M Hornberg ने लोकोमोटरी आर्गन के आधार पर किया था। नेक्स्ट पॉइंट है बी एम हार्नीबर्ग ने Phylum Protozoa को फोर सब फाइला में डिवाइडेड किया था इन 1964 में। बी एम हार्नीबर्ग ने 1964 में Phylum Protozoa को फोर सब फाइला में डिवाइड किया था। तो Phylum Protozoa को बी एम हार्नीबर्ग ने 1964 में चार सब फाइला में डिवाइड किया गया था। तो पहला है सब फाइला सार्कोमेस्टिगोफोरा, दूसरा है स्पोरोजोआ, तीसरा है निडोस्पोरा और चौथा है सीलियोफोरा। तो Phylum Protozoa को चार सब फाइला में बी एम हार्नीबर्ग ने और अदर्स साइंटिस्ट ने डिवाइड किया गया था, किया था उन्नीस सौ चौसठ में। तो पहला है सार्कोमेस्टिगोफोरा, दूसरा है स्पोरोजोआ, तीसरा है निडोस्पोरा और चौथा है सीलियोफोरा। तो सब Phylum first Sarcomastigophora. Sarcomastigophora को तीन सुपर क्लास में डिवाइडेड किया गया है। सार्कोमेस्टिगोफोरा को तीन सुपर क्लास में डिवाइडेड किया गया है। पहला है मेस्टिगोफोरा, दूसरा है ओपेलिनिएटा, तीसरा है सार्कोडिना या राइजोपोडा। पहला है मेस्टिगोफोरा, दूसरा है ओपेलिनेटा, तीसरा है सार्कोडिना या राइजोपोडा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग सुपर क्लास फर्स्ट मेस्टिगोफोरा के बारे में देख लेते हैं। मेस्टिगोफोरा या फ्लैजिलेटा सुपर क्लास फर्स्ट। इसमें पहला पॉइंट है मेस्टिगोफोरा को टू क्लास में डिवाइडेड किया गया है। मेस्टिगोफोरा को टू क्लास में डिवाइडेड किया गया है। पहला है फाइटोमेस्टिगोफोरा या फाइटोफ्लैजिलेटा, दूसरा है जूमेस्टिगोफोरा या जू फ्लैजिलेटा। फाइटोमेस्टिगोफोरा या फाइटोफ्लैजिलेटा, दूसरा है जूमेस्टिगोफोरा या जू फ्लैजिलेटा। क्लास फर्स्ट है फाइटोमेस्टिगोफोरा या फाइटोफ्लैजिलेटा। तो इसमें पहला पॉइंट है क्रोमेटोफोर प्रेजेंट होते हैं जिनमें क्लोरोफिल पाए जाते हैं। क्रोमेटोफोर प्रेजेंट होते हैं जिनमें क्लोरोफिल पाए जाते हैं। न्यूट्रिशन होलोफिटिक बाई फोटोट्रॉफिक होता है। न्यूट्रिशन होलोफिटिक बाई फोटोट्रॉफिक होता है। Reserve food starch and paramylon होते हैं। Reserve food starch and paramylon होता है। वन या दो फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं। वन या दो फ्लैजिला इसमें प्रेजेंट होता है। क्लास फाइटोमेस्टिगोफोरा को सिक्स आर्डर में डिवाइडेड किया गया है। पहला आर्डर है क्राइसोमोनेडिडा, एग्जाम्पल है क्रायो अमीबा। ऑर्डर सेकेंड है क्रिप्टोमोनेडिडा, इसका एग्जाम्पल है क्रिप्टोमोनास। ऑर्डर थर्ड है युगलिनाइडा, इसका एग्जाम्पल है युगलिना। ऑर्डर फोर है वाल्वोसिडा, इसका एग्जाम्पल है Chlamydomonas and Volvox. Order five है क्लोरोमोनेडिडा, इसका एग्जाम्पल है वाउचेरिया। ऑर्डर सिक्स है डाइनोफ्लैजिलेटा, एग्जाम्पल है नोक्टिल्यूका।
दूसरा क्लास है जूमेस्टिगोफोरा या जू फ्लैजिलेटा। तो इसमें पहला पॉइंट है क्रोमेटोफोर आर एब्सेंट होता है, इसमें क्लोरोफिल एब्सेंट होता है। न्यूट्रिशन होलोजोइक एंड सेप्रोजोइक होता है, मृतोपजीवी होते हैं। न्यूट्रिशन होलोजोइक एंड सेप्रोजोइक होता है। रिजर्व फूड मटेरियल ग्लाइकोजन है, रिजर्व फूड मटेरियल ग्लाइकोजन होता है। फ्लैजिला वन टू मेनी होता है, फ्लैजिला एक या अधिक होते हैं। जूमेस्टिगोफोरा को सिक्स ऑर्डर में डिवाइडेड किया गया है। ऑर्डर फर्स्ट है राइजोमेस्टिगिडा, एग्जाम्पल है मेस्टिगो अमीबा। ऑर्डर सेकेंड है काइनेटोप्लास्टिडा, एग्जाम्पल है लिस्मानिया और ट्रिपेनोसोमा। ऑर्डर थर्ड है कोइनोफ्लैजिलिडा, एग्जाम्पल है प्रोटीरोस्पंजिया। ऑर्डर फोर है डिप्लोमोनाडिडा, एग्जाम्पल है जिरार्डिया। ऑर्डर फाइव है हाइपरमेस्टिगिडा, एग्जाम्पल है ट्राइकोनिम्फा। ऑर्डर सिक्स है ट्राइकोमोनाडिडा, एग्जाम्पल है ट्राइकोमोनास। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग सुपर क्लास सेकेंड ओपेलिनिएटा को देखते हैं। ओपेलिनिएटा, इसमें पहला पॉइंट है entire body covered by flagella. Entire body covered होता है फ्लैजिला के द्वारा। न्यूक्लियाई टू टू मेनी मोनोमार्फिक होता है, न्यूक्लियाई दो से अधिक मोनोमार्फिक होता है। Reproduction by binary fission, reproduction binary fission के द्वारा होता है। Parasites mainly frog and toads होते हैं, parasites mainly frog and toads हैं। इसका एग्जाम्पल है ओपेलिनियाना एंड जिलेरिएला। इसका एग्जाम्पल है ओपेलाइना एंड जिलेरिएला। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग सुपर क्लास थर्ड सार्कोडिना या राइजोपोडा के बारे में देखते हैं। इसमें पहला पॉइंट है बॉडी मोस्टली अमीबॉइडल होता है। Skeleton likes as pellicle but without pellicle. Locomotion pseudopodia के द्वारा। न्यूट्रिशन होलोजोइक होता है। बॉडी मोस्टली अमीबॉइडल होता है। Skeleton like as pellicle but without pellicle. Locomotion pseudopodia के द्वारा होता है। न्यूट्रिशन होलोजोइक होता है। सुपर क्लास सार्कोडिना या राइजोपोडा को थ्री क्लास में डिवाइड किया गया है। पहला है राइजोपोडिया, दूसरा है एक्टिनोपोडिया और ती-, तीसरा है पायरोप्लाज्मा। पहला है राइजोपोडिया, दूसरा है एक्टिनोपोडिया, तीसरा है पायरोप्लाज्मा। क्लास फर्स्ट है राइजोपोडिया। तो इसमें पहला पॉइंट है pseudopodia as like lobopodia. Pseudopodia lobopodia की तरह होता है। एक्सियल फिलामेंट्स आर एब्सेंट होते हैं, एक्सियल फिलामेंट इसमें एब्सेंट होते हैं। राइजोपोडिया को थ्री सब क्लासेस में बांटा गया है। राइजोपोडिया को थ्री सब क्लास में बांटा गया है। पहला है लोबोसिया, दूसरा है फिलोसिया, तीसरा है ग्रेन्युलोरेटिकुलेसिया। पहला है लोबोसिया, दूसरा है फिलोसिया और तीसरा है ग्रेन्युलोरेटिकुलेसिया। तो सब क्लास फर्स्ट है लोबोसिया। लोकोमोटरी आर्गन, ऑर्गेनेल्स लोबोपोडिया होता है। सब क्लास फर्स्ट लोबोसिया में लोकोमोटरी ऑर्गेनेल्स लोबोपोडिया होता है। इसका एग्जाम्पल है अमीबा और एंटअमीबा। इसमें ऑर्डर फर्स्ट है अमीबाइडा।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग सब फाइलम सेकेंड स्पोरोजोआ के बारे में देख लेते हैं। तो इसमें पहला पॉइंट है लोकोमोटरी आर्गन्स अब्सेंट होता है। इसमें लोकोमोटरी आर्गन अब्सेंट होता है। स्पोर्स यूजुअली प्रेजेंट होते हैं, स्पोर्स यूजुअली इसमें प्रेजेंट होता है। एंडोपैरासाइट्स होते हैं, ये एंडोपैरासाइट्स होते हैं। सब फाइलम सेकेंड स्पोरोजोआ को थ्री क्लास में डिवाइड किया गया है। पहला है टिलोस्पोरिया, दूसरा है टोक्सोप्लाज्मिया, तीसरा है हेप्लोस्पोरिया। पहला है टिलोस्पोरिया, दूसरा है टोक्सोप्लाज्मिया और तीसरा है हेप्लोस्पोरिया। तो क्लास टिलोस्पोरिया, इसमें पहला पॉइंट है spores are naked without polar filaments. Spores naked होता है without polar filaments. Divided into two sub class, इसको टू सब क्लास में डिवाइड किया गया है। पहला है ग्रेगेराइनिया, इसमें एग्जाम्पल है मोनोसिस्टिक एंड ग्रेगेराइना, और दूसरा है कोक्सीडिया, इसका एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम। तो सब क्लास टिलोस्पोरिया को क्लास टिलोस्पोरिया को दो सब क्लास में बांटा गया है। पहला है ग्रेगेराइना, जिसका एग्जाम्पल है मोनोसिस्टिक एंड ग्रेगेराइना, और दूसरा है कोक्सीडिया, इसमें एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम। नेक्स्ट पॉइंट है सब फाइलम थर्ड निडोस्पोरा। इसमें पहला पॉइंट है spores with popular filaments present होते हैं। Spores with popular filaments present होते हैं। डिवाइडेड इनटू टू क्लास, इनको टू क्लास में डिवाइड किया गया। पहला है मिक्सोस्पोरिडा और दूसरा है माइक्रोस्पोरिडिया। इसका एग्जाम्पल है मिक्सीडियम और माइक्रोस्पोरिडिया में एग्जाम्पल है नोसिमा। मिक्सोस्पोरिडिया में एग्जाम्पल है मिक्सीडियम और माइक्रोस्पोरिडिया में एग्जाम्पल है नोसिमा। सब फाइलम फोर सीलियोफोरा। तो इसमें पहला पॉइंट है presence of cilia as locomotory organelles. Present होता है सीलिया लोकोमोटरी ऑर्गेनेल्स की तरह। Nuclei of two kinds dimorphic nuclei होता है। Nuclei of two kinds dimorphic इसमें न्यूक्लियाई होता है। क्लास सिलिएटा, इसे चार सब क्लास में बांटा गया है। तो पहला है होलोट्राइका, दूसरा है पेरीट्राइका, तीसरा है सक्टोरिया और चौथा है स्पाइरोट्राइका। होलोट्राइका में इसमें सिंपल यूनिफॉर्म सिलिया प्रेजेंट होता है। होलोट्राइका में सिंपल यूनिफॉर्म सिलिया प्रेजेंट होते हैं। पेरीट्राइका में एग्जाम्पल है वर्टिसेला, सक्टोरिया में एग्जाम्पल है पोडोफाइरा, स्पाइरोट्राइका में एग्जाम्पल है स्पाइरोट्राइका में एग्जाम्पल है स्टोनेटर स्टोमबीडियम। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग सब क्लास फर्स्ट होलोट्राइका को देखते हैं।
सब क्लास फ़र्स्ट होलोट्राइका, इसमें सिंपल यूनिफॉर्म सिलिया प्रेजेंट होता है। सब क्लास फ़र्स्ट होलोट्राइका में सिंपल यूनिफॉर्म सिलिया प्रेजेंट होता है। इसमें ऑर्डर है जिम्नोस्टोमोटेडिडा, इसका एग्जाम्पल है कोलैप्स डाइडिनियम। और दूसरा है ट्राइकोस्टोमेटेडिडा, इसमें एग्जाम्पल है बेलेंटीडियम। और तीसरा है क्रोमोट्राइकिडा, इसका एग्जाम्पल है स्पाइरोकोना और लोबोकोना। और चौथा है एपोस्टोमोटेडिडा, इसमें एग्जाम्पल है हाइलोफाइसा। तो सब क्लास होलोट्राइका को निम्न ऑर्डर में डिवाइड किया गया है। तो इसमें पहला है जिम्नोस्टोमेटिडा, इसमें एग्जाम्पल है कोलैप्स और डाइडिनियम। और दूसरा है ट्राइकोस्टोमेटिडा, इसमें एग्जाम्पल है बेलेंटीडियम। और तीसरा है क्रोमोट्राइकिडिडा, इसमें एग्जाम्पल है स्पाइरोकोना और लोबोकोना। और नेक्स्ट है एपोस्टोमेटिडा, इसमें एग्जाम्पल है हाइलोफाइसा। तो फ्रेंड्स, आज हम लोगों ने प्रोटोजोआ के क्लासिफिकेशन के बारे में डिटेल्ड स्टडी किया। और फ्रेंड्स, आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को like, share, comment and subscribe कीजिएगा। और फ्रेंड्स, आप लोग को बीएससी एमएससी में बॉटनी या जूलॉजी से किसी भी टॉपिक पे नोट्स चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसको आगे वाले वीडियो में लाने का प्रयास करेंगे। Thank you everyone.